नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9news में। हिंडनबर्ग रिपोर्ट और अडानी विवाद पर कांग्रेस नेता राहुल गांधी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर अपने सियासी हमलों को और तेज कर दिया है। देखा जाए तो कांग्रेस सांसद राहुल गांधी ने सोमवार यानी 13 फरवरी को वायनाड में एक जनसभा को संबोधित करते हुए पूछा कि उनके सवालों का जवाब PM मोदी ने नहीं दिया, उसकी जगह उनके सरनेम पर ही बात करने लगे। सबसे पहले देखा जाए तो अडानी का मामला इस वक्त लगातार तुल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है और इस मामले पर कहीं ना कहीं पूरा विपक्ष एक साथ इकट्ठा होता हुआ भी नजर आ रहा है। देखा जाए यहाँ पर तो विपक्ष का साफ तौर पे कहना है कि अडानी को कड़ी से कड़ी सजा देनी चाहिए क्योंकि वो यहाँ पर जनता का पैसा खा कर बैठे हैं। देखा जाए यहाँ पर तो यहाँ पर अडानी के शेयर लगातार गिरते हुए नजर आ रहे हैं। कहा जा रहा है कि हिंडनबर्ग ने यहाँ पर पोल खोल के रख दी है अडानी की। अब यहाँ पर अडानी ने पैसा कब कमाया, तो उसको लेकर राहुल गांधी कहते हैं कि 2014 के बाद यहाँ पर बहुत ज़्यादा सेल, बहुत ज़्यादा इनकम बढ़ गई थी। जो देखा जाए अडानी की, ये बात उन्होंने साफ तौर पे कह दी। देखा जाए यहाँ पर तो और भी तमाम तरीके की जानकारियां सामने आई थी। हाँ, तो देखा जाए यहाँ पर तो कहीं ना कहीं राहुल गांधी पोल खोलते नजर आए थे। उन्होंने साफ तौर पे कह दिया था कि 2014 में यहाँ पर PM मोदी पूरी bjp पार्टी के नेताओं के पैसे बढ़ गए, यहाँ पर अडानी के पैसे बढ़ गए। क्यों? क्योंकि यहाँ पर दोनों की दोस्ती इतनी ज्यादा गहरी हो गई थी। एक पोल ये खोली। दूसरी बात ये कहते नजर आए कि एक समय था जब PM मोदी यहाँ पर अडानी के विमान में बैठते थे, लेकिन आज खबर सामने आती है कि यहाँ पर PM मोदी के विमान में अडानी बैठे हैं। यानी कि दोस्ती इतनी ज्यादा यहाँ पर सच्ची और अच्छी हो गई कि जनता को ही भूल गए PM मोदी। ये इल्जाम यहाँ पर राहुल गांधी लगाते नजर आए। अब देखा जाए यहाँ पर तो वायनाड से सांसद राहुल गांधी ने अपने लोकसभा क्षेत्र में एक रैली को संबोधित करते हुए कहा कि मोदी खुद को सबसे ताकतवर मानते हैं, जिनसे सबको डरना चाहिए। और उन्होंने कहा कि उन्हें नहीं पता है कि जो सबसे आखिरी चीज़ है जिससे मैं डरता हूँ वो नरेंद्र मोदी ही है। ये मायने नहीं रखता है कि चाहे वो प्रधानमंत्री हो या चाहे उनके पास सभी सरकारी एजेंसियां हो, क्योंकि सच उनके साथ नहीं है। उन्होंने कहा कि एक दिन उनको सच का सामना करना ही पड़ेगा। अरबपति कारोबारी गौतम अडानी और पीएम नरेंद्र मोदी के बीच गठजोड़ के आरोपों को लोकसभा की कार्यवाही से हटा दिया गया था। इस पर राहुल गांधी ने कहा कि मैंने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को अपनी टिप्पणियों का समर्थन करने वाले सबूतों के साथ एक पत्र लिखा है। बता दें कि यहाँ पर भाजपा सांसदों की ओर से दिए गए नोटिस पर लोकसभा सचिवालय ने राहुल गांधी को 15 जनवरी तक अपना जवाब देने को कहा था। राहुल गांधी ने लोकसभा में अपने भाषण पर बात करते हुए कहा कि कैसे PM मोदी के साथ अडानी विदेशों की यात्रा पर जाते थे और उसके बाद अचानक उन्हें उन देशों में कॉन्ट्रैक्ट मिलने लगे। मैं सबके सामने इस बात को लाया हूँ कैसे एयरपोर्ट ट्रैफिक का 30% अडानी की कंपनी के हिस्से में आ चुका है, क्योंकि प्रधानमंत्री के साथ उनके रिश्ते हैं। मैंने दिखाया कैसे नियम बदले गए जिससे अडानी को ये एयरपोर्ट आसानी से मिल गया।
और यहाँ पर मैंने इस बात की भी पुष्टि की, इससे पहले जिन लोगों को एयरपोर्ट चलाने का अनुभव नहीं होता था उन्हें इस प्रक्रिया में भाग नहीं लेने दिया जाता था। अडानी के लिए नियम बदले गए। नीति आयोग और अन्य संस्थानों में कहा गया कि उन्हें यानी अडानी अनुमति नहीं मिलनी चाहिए थी, लेकिन उन्हें दे दी गई। अब यहाँ पर देखा जाए तो एक के बाद एक पोल खोलते नजर आए यहाँ पर राहुल गांधी। एक समय था जब राहुल गांधी संसद पहुँचते थे और यहाँ पर अपने भाषणबाजी शुरू कर देते थे, तो उनकी क्लिप्स को काट के इंस्टाग्राम, फेसबुक और अन्य जगहों पर शेयर किया जाता था, लगातार मीम्स बनाए जाते थे और लोग उन पर हँसी मजाक करते थे। लेकिन अब यहाँ पर राहुल गांधी जब संसद पहुँचे और यहाँ पर इतनी सारी बातें रखते नजर आए तो लोगों ने क्लिप्स काटी, लेकिन यहाँ पर वो क्लिप्स काटे जिसपे वो लगातार मोदी सरकार पर सवाल उठाते नजर आ रहे थे, लगातार हमला बोलते नजर आ रहे थे, जब यहाँ पर पूरी बीजेपी की पार्टी के पास एक सिंगल जवाब नहीं था राहुल गांधी को देने के लिए। तो इसी तरीके से राहुल गांधी की छवि यहाँ पर बदल गई और जिसका श्रेय पूरी तरीके से भारत जोड़ो यात्रा को मिलता है। अब आगे देखें तो उन्होंने सवाल पूछते हुए कहा कि यहाँ पर सरनेम को लेकर की गई मोदी की टिप्पणी के सीधे तौर पर मेरा अपमान किया गया, यानी कि उसे लोकसभा की कार्यवाही से नहीं हटाया गया। उन्होंने कहा कि देश के प्रधानमंत्री को उन्होंने सीधे यहाँ पर अपमान किया, लेकिन उनके शब्दों को यहाँ पर ऑफ द रिकॉर्ड नहीं किया गया। यह मायने नहीं रखता क्योंकि सच हमेशा सामने आ ही जाता है। देखा जाए यहाँ पर तो सदन में जब कार्रवाई हुई तो उस दौरान यहाँ पर काफ़ी कुछ नेताओं ने अलग अलग टिप्पणियां की। मल्लिकार्जुन मल्लिकार्जुन खड़गे अलग कहते नजर आए, राहुल गांधी अलग और यहाँ पर पीएम नरेंद्र मोदी अलग। डेढ़ घंटे तक उन्होंने यहाँ पर बोला, लेकिन उसमें से जो काम की बातें थी पीएम नरेंद्र मोदी की और जो काम की नहीं भी थी उन सबको यहाँ पर रखा गया। और देखा जाए यहाँ पर जो काम की बातें थी यहाँ पर राहुल गांधी के और मल्लिकार्जुन खड़गे की, उनको हटा दिया गया। यानी कि यहाँ पर राहुल गांधी का ये भी कहना था कि सारी चीज़ें अब अगर पीएम नरेंद्र मोदी के हिसाब से ही चलेगी तो लोकतंत्र कहाँ रह जाएगा। अब लोकसभा चुनाव 2024 में एक साल के करीब ही समय बचा हुआ है और सियासी बिसातें बिछाई जाने लगी है। बीजेपी ने अपने राजनीतिक यहाँ पर समीकरणों को कसना शुरू कर दिया है। वहीं कांग्रेस समेत तमाम विपक्षी दलों को सत्ता विरोधी लहर से उम्मीद लगी हुई है। इस बीच जनता का मूड बताने वाले एक सर्वे में सामने आया कि छह महीनों में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता घटती हुई लगातार नजर आ रही है। यहाँ पर देखा जाए तो सी वोटर्स और यहाँ पर कुछ ऐसे सर्वे सामने आए जिसके अनुसार ये खबर यहाँ पर सामने आई। कहा जा रहा है कि प्रधानमंत्री पद के लिए सबसे उपयुक्त उम्मीदवार को लेकर लोगों का मिजाज जानने की कोशिश की गई थी। बीते साल अगस्त के महीने में सामने आए सर्वे के नतीजे और हालिया सर्वे में पीएम नरेंद्र मोदी की लोकप्रियता में काफी अंतर आ चुका है। वहीं कांग्रेस सांसद राहुल गांधी की लोकप्रियता में काफी ज्यादा बढ़ोतरी भी दर्ज की गई है और ये चौंकाने वाले नतीजे कहे जा सकते हैं क्योंकि लंबे समय से पीएम मोदी ने लोकप्रियता के मामले में सबको पीछे छोड़ दिया था, पछाड़ के रख दिया था। लेकिन अब यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि शायद पीएम मोदी ही खुद पीछे होते जा रहे हैं।
कांग्रेस सांसद राहुल गांधी के नेतृत्व में निकाली भारत जोड़ो यात्रा का फायदा उनकी लोकप्रियता पर पड़ता नजर आ रहा है। प्रधानमंत्री पद के लिए कौन यहां पर सबसे सही उम्मीदवार होगा, इस सवाल के जवाब में चौदह फीसदी लोग राहुल गांधी के पक्ष में नजर आए हैं। वहीं बीते समय यहाँ देखा जाए बीते साल तो अगस्त महीने में सामने आए इसी सर्वे में केवल नौ फीसदी लोगों ने ही कांग्रेस नेता को पीएम पद के लिए उपयुक्त नेता के तौर पर माना था। पीएम पद के लिए उपयुक्त यहाँ पर उम्मीदवार का सवाल जब लोगों से पूछा गया तो नरेंद्र मोदी के पक्ष में बावन फीसदी लोग नजर आए। आसान शब्दों में कहें तो सर्वे में शामिल आधे से कुछ ज्यादा लोगों का भरोसा पीएम पद को लेकर नरेंद्र मोदी पर बना हुआ है। हालिया अब यहाँ पर सर्वे जो सामने आया उसके हिसाब से पीएम मोदी की लोकप्रियता में गिरावट दर्ज की गई। बीते साल अगस्त महीने में हुए सर्वे में पीएम मोदी की लोकप्रियता का आंकड़ा तिरपन फीसदी था। दोनों सर्वे की तुलना करने पर पता चलता है कि एक प्रतिशत यहाँ पर गिर चुकी है लोकप्रियता पीएम मोदी की। अब यहाँ पर मोदी के बारे में उनके उपयुक्त उत्तराधिकारी के तौर पर कौन सबसे आगे है, इस सवाल का सर्वे में कहीं ना कहीं जवाब भी मिलता नजर आया। सर्वे में अमित शाह, योगी आदित्यनाथ, नितिन गडकरी और राजनाथ सिंह के नाम शामिल हैं। सर्वे के अनुसार पीएम मोदी के उत्तराधिकारी के तौर पर छब्बीस फीसदी का समर्थन यहाँ पर लोगों ने अमित शाह को किया। अब यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ को पच्चीस फीसदी यहाँ पर समर्थन मिला तो वहीं पर नितिन गडकरी को सोलह फीसदी और राजनाथ सिंह को महज छह फीसदी ही समर्थन मिलता हुआ नजर आया। यानी कि इस पूरी खबर के अनुसार देखा जाए यहाँ पर तो पीएम मोदी कहीं ना कहीं पीछे होते जा रहे हैं और जिसका सबसे बड़ा यहाँ पर नुकसान जो है वो मामला अडानी का है, क्योंकि अडानी पर लगातार चुप्पी साधे हुए। चलिए इस बीच आपको वो रिपोर्ट भी दिखाते हैं, वो खास वीडियो दिखाते हैं जिसमें यहाँ पर अब त्रिपुरा जब पहुंचे पीएम नरेंद्र मोदी तो किस तरीके से कांग्रेस पार्टी पर हमला बोलते नजर आए।
Among our leaders, there was quite a lot of enthusiasm, and they were quite excited about doing this with the people of Wayanad.
നമ്മൾ ഈ ആദ്യം തന്നെ ഇത്തരമൊരു പദ്ധതിയെക്കുറിച്ച് ആലോചിച്ചപ്പോൾ, ഇവിടുത്തെ നേതാക്കന്മാരുമായിട്ടൊക്കെ ആലോചിച്ചപ്പോൾ അവരിലൊക്കെ തന്നെ വലിയ ആവേശമുണ്ടായിരുന്നു. അവർക്ക് തന്നെ അവർ ആശ്ചര്യമാർന്ന കണ്ണുകളുമായിട്ടാണ് അതിനെ നോക്കിക്കണ്ടത്. അതൊക്കെ തന്നെ വലിയ തോതിൽ ഈ പരിപാടി വിജയിപ്പിക്കുന്നതിൽ സഹായിച്ചിട്ടുണ്ട്.
We chose the name Kaithangu, which means helping hand in your beautiful Malayalam.
ഇതിനെ ഈ പദ്ധതിയെ നമ്മൾ വിളിക്കുന്നത് കൈത്താങ്ങ്. കൈത്താങ്ങ് മലയാളത്തിൽ അത് നമുക്കെല്ലാവർക്കും അറിയാം. എല്ലാവരും സഹായിക്കാനുള്ള ഒരു കൈ ശക്തി, ഒരു കൈ സഹായം എന്നുള്ള ആ കൈത്താങ്ങിനെയാണ് എന്നാണ് ഈ പദ്ധതിയുടെ പേര് തന്നെ.
And there were many challenges. It looks quite simple, but there were many challenges in this project.
ഇത് നോക്കുമ്പോൾ, പുറത്തുനിന്ന് നോക്കുമ്പോൾ ഇത് വളരെ ലളിതമായിട്ട് തോന്നും. പക്ഷേ ഒരുപാട് വെല്ലുവിളികളുണ്ടായിരുന്നു ഈ പദ്ധതിക്ക്.
How to choose the beneficiaries, because there were so many.
ഏറ്റവും വലിയ വെല്ലുവിളി ഗുണഭോക്താക്കളെ എങ്ങനെ തിരഞ്ഞെടുക്കുമെന്നുള്ളതാണ്. കാരണം ഒരുപാട് പേര് അപേക്ഷകരായിട്ടുണ്ട് നമ്മുടെ നാട്ടിൽ.
The houses were built in difficult terrain,
വിവിധ വ്യത്യസ്തങ്ങളായിട്ടുള്ള വളരെ ബുദ്ധിമുട്ടുള്ള ഭൂപ്രദേശങ്ങളിലാണ് വീടുകൾ നിർമ്മിക്കേണ്ടി വന്നത്.
with hills, with poor roads.
റോഡ് സൗകര്യമില്ലാത്ത പർവ്വതങ്ങൾക്കടുത്തുള്ള കുന്നുകൾക്കടുത്തുള്ള പ്രദേശങ്ങളിലൊക്കെയാണ് വീട് നിർമ്മിക്കേണ്ടി വന്നത്.
And because we want to build as many houses as possible, we wanted to keep the costs quite low,
കുറേ വീടുകൾ നിർമ്മിച്ചു നൽകണമെന്ന് ആഗ്രഹമുള്ളതുകൊണ്ട് വലിയ ആർ- ആഡംബര വീടുകൾ നൽകാൻ ഞങ്ങൾക്ക് സാധിച്ചിട്ടില്ല.
but without compromising on the minimum requirement and the quality.
അടിസ്ഥാനപരമായി വേണ്ടുന്ന കാര്യങ്ങൾക്കൊന്നും വിട്ടുവീഴ്ച ചെയ്യാതെ കുറച്ച് ഭേദപ്പെട്ട വീടുകൾ തന്നെയാണ് നമുക്ക് നൽകാൻ കഴിഞ്ഞിട്ടുള്ളത് എന്നുള്ളത് സന്തോഷകരമായിട്ടുള്ള കാര്യമാണ്.
So I'm quite happy today that we have been able to give 25 families a place to stay.
ഈ വക കാരണങ്ങളാൽ ഞാൻ വളരെ സന്തോഷവാനാണ്. ഇരുപത്തിയഞ്ച് കുടുംബങ്ങൾക്ക് കയറി താമസിക്കാൻ ഒരു കൂര നൽകാൻ നമുക്ക് കഴിഞ്ഞിരിക്കുന്നു എന്നുള്ളത് ഏറ്റവും സന്തോഷകരമായിട്ടുള്ള കാര്യമായിട്ട് നമ്മൾ കാണും.